Yes students, I am back again with another topic, insect rearing equipment. आपको सभी को आइडिया है कि सेरिकल्चर, एपीकल्चर और लैक कल्चर इंडिया की पॉपुलर एग्रो इंडस्ट्रीज़ हैं। इन इंडस्ट्रीज़ में इन पर्टिकुलर इंडस्ट्री से रिलेटेड इंसेक्ट्स को रियर किया जाता है। तो इंसेक्ट्स को रियर करने के लिए स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट की ज़रूरत होती है, जो हम अब पढ़ेंगे। तो चलिए फर्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। आपके सामने ये एक इंसेक्ट रियरिंग केज है। ये केजेस इस साइज़ के होते हैं कि इनको फील्ड में भी रखा जा सकता है रियरिंग के लिए, या इनको हम अपनी लैब में भी ला करके इंसेक्ट्स को रियर कर सकते हैं। जनरली एंटोमोलॉजी प्रोफेशनल्स जो भी होते हैं, चाहे स्टूडेंट्स होते हैं, वो इनमें इंसेक्ट की रियरिंग कर सकते हैं। इन पर्टिकुलर इंसेक्ट केजेस में या इंसेक्ट रियरिंग केजेस में कई तरीके के इंसेक्ट्स को रियर किया जा सकता है, जैसे कि बटरफ्लाइज और मॉथ्स हैं, प्रेइंग मैंटिड्स हैं, मॉस्किटोज़ हैं। ये वैसे तो लिजर्ड्स और स्नेक्स के लिए भी को भी रियर किया जा सकता है इसमें, लेकिन हम यहाँ पर इंसेक्ट रियरिंग की बात कर रहे हैं, इसीलिए इसमें अलग-अलग तरीके के insects, moths, butterflies etcetera rear किए जा सकते हैं। ये केजेस बिल्कुल फोल्डेबल हैं, है ना, कोलैप्स हो जाते हैं। कोलैप्सिबल मतलब इनको पूरा फोल्ड करके और तय करके आराम से रख सकते हैं आप, और कन्वीनियंटली इनको स्टोर किया जा सकता है, इनको क्लीन किया जा सकता है, तो आप सभी काम कर सकते हैं इनके साथ में। कुछ ही मिनटों में, कुछ ही मिनटों में ये केजेस वापस से रीअसेंबल किए जा सकते हैं, या फिर इनको डिसमेंटल भी किया जा सकता है ज़रा सी देर में, और कोई स्पेशलाइज्ड टूल्स या इक्विपमेंट की ज़रूरत नहीं होती इनको डिसमेंटल करने में या इनको असेंबल करने के लिए। तो नेक्स्ट रियरिंग इक्विपमेंट है इंसेक्ट रियरिंग स्टैंड और ट्रेज। जनरली ये इंसेक्ट रियरिंग स्टैंड सेरिकल्चर में काम में आता है, जहाँ पर कि सिल्क वर्म्स जो होते हैं और सिल्क मॉथ होते हैं उनको रियर किया जाता है। तो आप यहाँ पर इसमें देखिए, यहाँ पर ये सारी की सारी ट्रेज रखी हुई हैं, तो और ये एक प्रकार का स्टैंड है। तो ये, ये दो स्टैंड दिख रहे हैं यहाँ पे, तो ये इन दो स्टैंड्स में कई सारी ट्रेज जो हैं उनको स्टैक करके रखा गया है एक के ऊपर एक। ये ट्रेज रियरिंग ट्रेज कहलाती हैं और वुड या बैम्बू से बनी हुई होती हैं। कई बार ये ट्रेज मेटालिक भी होती हैं, लेकिन जनरली बैम्बू या वुड की बनी हुई होती हैं।
रियरिंग ट्रेज किसी चीप मटेरियल की भी बनी हो सकती हैं, जैसे कि एमडीएफ या प्लास्टिक एमडीएफ बोर्ड होता है, पार्टिकल बोर्ड होता है, या फिर प्लास्टिक की बनी हुई ट्रेज भी यूज़ की जा सकती हैं। रियरिंग ट्रेज जनरली फर्स्ट और सेकंड इंस्टार लार्वा जो होते हैं सिल्क वर्म्स के, उनको रियर करने के काम में आती हैं, जिनमें ट्रेज के अंदर पत्तियाँ बिछा दी जाती हैं और उनके अंदर लार्वे छोड़ दिए जाते हैं। लार्वल स्टेजेस वोरेशियस फीडर्स होते हैं, तो वो <coughs> इन लीव्स पर फीड करते हैं। ओके, तो ये हो गए Insect Rearing Stand और इनके ट्रेज, इसमें रखे जाने वाले रियरिंग ट्रेज कहते हैं जिनको। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे, ये Insect Rearing Equipment में आ, ये एक पैराफिन पेपर है, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पेपर है, इसकी पूरा पैराफिन कोटेड है। पैराफिन क्या होता है समझते हैं ना, वैक्स को बोलते हैं। तो ये वैक्स कोटेड पेपर है पूरा, आ, और ये ट्रेज को ढकने के काम में आता है, जिससे कि ट्रेज के अंदर जितनी ह्यूमिडिटी या मॉइस्चर जो है वो बाहर ना निकल जाए। मतलब जो रियरिंग ट्रेज को इस पेपर से ढक दिया जाता है, जिससे कि जो लार्वे उसमें रियर किए जा रहे हैं अलग-अलग इंस्टार्स के, उनको मॉइस्चर की कमी ना हो, ह्यूमिडिटी प्रॉपर उनके साथ मेंटेन रहे, ह्यूमिडिटी रहे उसमें। ओके, तो ये हो गया पैराफिन। यहाँ पे ये इतनी छोट डेलिकेट सी है, इसको हम हाथ से उठाएँगे तो ये दब जाए या डैमेज हो जाए तो ख़राब हो जाएगा, तो इसको पतली चॉपस्टिक्स होती हैं, उन जैसी चीज़ें होती हैं उनसे उठा लेते हैं। फिर इन इंसेक्ट के ऊपर कोई गंदगी जम गई, कोई चीज़ जम गई या कोई भी आ, आ, मतलब इनको उठाने में, हैंडल करने में कोई इंजरी ना हो जाए, उसके लिए फेदर्स होते हैं, पंख होते हैं पतले पतले छोटे छोटे बहुत ही सॉफ्ट, उनको यूज़ किया जाता है इनको लार्वों को क्लीन करने के लिए। न्यूली हैश लार्वे होते हैं स्पेशली, उनको कोई इंजरी ना हो जाए, कहीं लग नहीं जाए, इसीलिए उनको यूज़ किया जाता है, फेदर्स को यूज़ किया जाता है। फिर लीफ चैम्बर्स होते हैं, आ, कई बार तो उनमें लीफ चैम लीफ चैम्बर्स जो होते हैं उनमें पत्तियाँ जो होती हैं उनको आ, वो एक्चुअली में तो वुडन स्ट्रिप्स के बने हुए होते हैं ये, और उनके ऊपर एक गनी बैग जो होता है वो बिछा दिया जाता है। गनी बैग क्या होता है, बोरी होती है ना, जिसे बोरी कहते हैं या कट्टा कहते हैं, वो वाला कपड़ा जो होता है वो बिछा दिया जाता है और उसके ऊपर पत्तियाँ रख दी जाती हैं, जिससे कि गर्मियों में उस उसको गीला कर देते हैं कपड़े को, तो पत्तियाँ जो होती हैं वो मॉइस्ट रहती हैं, ख़राब नहीं होती हैं। उसके अलावा चॉपिंग बोर्ड और नाइफ्स होते हैं। चॉपिंग मतलब लीव्स को जो इन जो डेवलपिंग वर्म्स जो होते हैं या इन डिफरेंट इंस्टार्स होते हैं इंसेक्ट्स के, उनको डेवलप करने के लिए पत्तियाँ ऑफ़र की जाती हैं उनको, तो वो पत्तियाँ जो हैं वो छोटे साइज़ में काट के दी जाती हैं। ऐसा नहीं है कि पूरी की पूरी कप पत्तियाँ डंडी डालियाँ अपन डाल के रख दें उसमें, उनको पत्तियाँ काट के छोटे टुकड़ों में और फिर दी जाती हैं खाने के लिए। तो इस तरीके से कई सारे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। माउंटेजेस होती है, चंद्रिका कहते हैं जिसे, वो रेक्टेंगुलर बैम्बू मैट होता है जो कि चार बैम्बू की स्टिक्स पर बंधा हुआ होता है और उस उस पर जो लार्वे जो हैं उनको, जो कि कोकून बनने वाले हैं, सेरिकल्चर के में स्पेशली काम आने वाली चीज़ है ये, तो जो कोकून बनने वाले होते हैं उनको उस ट्रे पर ट्रांसफ़र कर दिया जाता है जिसे चंद्रिका या माउंटेज कहते हैं। तो इस तरीके के कुछ और इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, एक चॉपिंग नाइफ है या ट्रे है, चॉपिंग बोर्ड है, चंद्रिका है, मैंने आपको बताया, ये सारे ऐसे वाले इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो Insect Rearing के काम में आते हैं। तो आप इनको याद करिए, ये इंस्ट्रूमेंट्स स्पॉटिंग में आपके काम में आते हैं ये वाले, इन सबको you should learn. Okay, bye bye, thank you for listening to me girls.